दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले दो इंपॉर्टेंट बातें। मेरे द्वारा लिखी विश्व की सबसे सरल गीता की प्राइस कुछ देर के लिए कम कर दी गई है। 50 बुक्स इस कम कीमत पर थोड़े समय के लिए बिकेंगी, तो अगर आप संपूर्ण गीता को कहानी और उदाहरणों द्वारा समझना चाहते हो तो फर्स्ट कमेंट से खरीद सकते हो। कुछ ना समझ आने पर आप व्हाट्सएप पर मुझसे अपने डाउट्स भी पूछ सकोगे। और दूसरा दोस्तों, हमारे दूसरे चैनल पर एक वीडियो डाली है, बुराड़ी कांड, उस रात में क्या हुआ था, क्यों एक परिवार के 11 लोगों ने एक साथ जान दे दी थी। उस वीडियो से आपको ये भी पता चलेगा कि आज हिंदू धर्म के साथ सबसे बड़ी समस्या क्या है। और इस वीडियो का लिंक भी फर्स्ट कमेंट और एंड स्क्रीन में दिया है, तो इसको भी एक बार जरूर देखना। जय श्री कृष्ण दोस्तों। दोस्तों आज बात करेंगे तीन बहुत ही प्रसिद्ध धार्मिक गुरुओं की, Swami Vivekananda जी, Swami Prabhupada जी और Swami Dayanand जी। ये कोई कंपैरिजन वीडियो नहीं है। इस वीडियो से हम जानेंगे कि इन तीनों की सोच में क्या अंतर है और आखिर इतना अंतर है क्यों। और एक और बात स्पष्ट कर दूं कि इन सभी की सोच में इतना ज्यादा अंतर है कि इनका कंपैरिजन बनता ही नहीं है। पर जो इस वीडियो का निष्कर्ष है वो आपको हैरान कर देगा और आप ये भी जानोगे कि हिंदू धर्म की सबसे बड़ी सीख क्या है। तो मैं बस आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने इस वीडियो को देखना शुरू कर दिया है तो इसके निष्कर्ष को बिल्कुल भी मिस मत करना, क्योंकि इस वीडियो को बनाने का मकसद आपको सनातन धर्म के बारे में समझाना ही है। हम इस वीडियो में जानेंगे कि इन तीनों ने क्या मार्ग चुने और क्यों यही मार्ग चुने और इन तीनों को किस बात पर सबसे अधिक क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा, क्योंकि क्रिटिसिज्म यानी निंदा हर किसी की होती ही है। श्री कृष्ण की भी हुई थी कौरवों के द्वारा। हम इस वीडियो से ये भी जानेंगे कि तीनों में से सही कौन है और कौन गलत है। देखा जाए तो इन तीनों महान गुरुओं का नाम बड़े ही आदर सत्कार से लिया जाता है और इन तीनों की सोच ही बिल्कुल अलग है। और ये सोच इतनी अलग है कि ये सोच अपने आप में ही बताती है कि ये खुद भी एक दूसरे के विरोधी थे। इनकी सोच ने ही एक दूसरे का क्रिटिसिज्म भी किया है, जिसमें कुछ भी गलत नहीं, क्योंकि मेरा तो मानना है कि हर सफल व्यक्ति की निंदा होती ही है और अगर आपकी निंदा नहीं हो रही तो इसका मतलब है कि आप सफल ही नहीं हो। और अगर हम बुद्धि से देखें तो इनमें से किसी की भी निंदा नहीं हुई, किसी को भी गलत नहीं कहा गया। हाँ, इनके विचारों की निंदा जरूर हुई और इस वीडियो में हम विचारों की ही बात करेंगे। वैसे आप इनमें से सबसे अधिक किसको पसंद करते हो, एक बार कमेंट करके बताओ। दोस्तों अगर हम इन तीनों में से बात करें तो मुझे लगता है सबसे अधिक जिनको लोगों ने क्रिटिसाइज किया है वो है वेदों के विद्वान आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद जी, जहां इन्होंने समाज में फैली कुरीतियों और अंधविश्वास का खंडन करके लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाई, वहीं इनकी निंदा भी हुई। और इनकी निंदा के आपको तीन मुख्य कारण मिलेंगे। पहला, स्वामी जी के सच बोलने की आदत। आर्य समाज के 10 नियमों में से चौथा नियम है कि आप केवल सच को ही स्वीकार करो और असत्य को छोड़ दो। और आपको जानकर हैरानगी होगी, स्वामी दयानंद जी की जान सच बोलने के कारण ही गई थी। हुआ ये था, जोधपुर के राजा जसवंत सिंह दो स्वामी जी को बेहद पसंद करते थे और वो कई बार उनको उपदेश देने के लिए बुलाते थे। और इन्हीं राजा के पास नन्ही जान नामक एक वैश्या आया करती, जो नृत्य करती थी। और एक बार स्वामी जी की उपस्थिति में ऐसा हुआ तो स्वामी जी ने राजा को खूब डांटा और धर्म ज्ञान भी दिया। उन्होंने वैश्या के सामने ही वैश्या का सच राजा को बताया। राजा तो सीधे मार्ग पर आ गए और उन्होंने वैश्या से दूरी बना ली, परंतु अब ये वैश्या स्वामी जी से बदला लेने की आग में जलने लगी। हुआ ये कि स्वामी जी रात को सोने से पहले दूध पिया करते थे और नन्ही जान ने स्वामी जी के रसोइये जगन्नाथ के साथ मिलकर उनके दूध में पिसा हुआ कांच मिला दिया। कांच भरा दूध पीकर स्वामी जी बीमार पड़ गए, परंतु अब रसोइये जगन्नाथ को पछतावा हुआ और उसने स्वामी जी को बता दिया कि उसने उन्हें जहर दिया है। और अब स्वामी जी ने वो किया जो एक आम इंसान करने की सोच भी नहीं सकता। स्वामी जी को लगने लगा रसोइये को अपने कर्म का पछतावा है और वो बेचारा मर जाएगा। तो स्वामी जी ने रसोइये को ही क्षमादान दे दिया। और तो और उन्होंने रसोइये को कुछ पैसे दिए और कहा, अगर मेरे अनुयायियों को पता चल गया कि तुमने मुझे मारने की कोशिश की है तो वो तुम्हें खूब मारेंगे, इसलिए तुम यहाँ से भाग जाओ। अब अपने ही कातिल को क्षमा करना, इस बात पर यकीन करना थोड़ा मुश्किल है, पर ऐसा हुआ था। और ये सब हुआ वैश्या के सामने सच बोलने के कारण। और सच बोलने के कारण ही इन्होंने अपने समय में फैले हुए पाखंडों का भी खूब खंडन किया। जादू टोना और जितने भी अंधविश्वास उस समय फैले थे उसके प्रति लोगों को जागरूक कराया। और यही बना स्वामी जी की आलोचना का दूसरा कारण, क्योंकि स्वामी जी ने कई लोगों के पाखंड की दुकानों को बंद करवाया। यही कारण है कि आप एक भी पाखंडी को स्वामी जी के भक्त के रूप में नहीं पाओगे और जितने भी पाखंडी हैं वो आर्य समाज और स्वामी दयानंद की निंदा करते ही मिलेंगे। तीसरा, स्वामी जी का विरोध कुछ हिंदू लोगों ने भी किया, क्योंकि जहां दयानंद जी ने सबसे ऊंचा स्थान वेदों को दिया, वहीं इन्होंने पुराणों को पूरी तरह से नकार दिया, बल्कि मूर्ति पूजा का भी इन्होंने खंडन किया। और तो और कुछ लोग इनको इसलिए भी पसंद नहीं करते क्योंकि इन्होंने भगवान अवतार लेते हैं इस बात को भी मानने से मना कर दिया। इसीलिए इन्होंने श्री राम श्री कृष्ण को भगवान के अवतार के रूप में ना मानकर महापुरुष के रूप में माना। और आखिरी कारण जो इनके क्रिटिसिज्म का बना वो किया गया बाकी के धर्मों के लोगों द्वारा। अपनी पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश में स्वामी जी ने कई और धर्मों पर प्रश्न उठाए। स्वामी जी के अनुसार जैन धर्म, बौद्ध धर्म, सिख धर्म, क्रिश्चियन धर्म और इस्लाम की विचारधारा में काफी कमियां हैं। और जब दूसरे धर्मों के लोगों ने देखा कि दयानंद जी उनके धर्म में गलती बता रहे हैं तो उन लोगों ने दयानंद जी को भी गलत कहना शुरू कर दिया। हाँ, इनके फॉलोअर्स की संख्या भी काफी अधिक है और आज शायद ही कोई ऐसा शहर हो जहां पर आर्य समाज संस्था ना हो। और अब बात करते हैं इस्कॉन के संस्थापक प्रभुपाद जी की। इनकी सबसे बड़ी उपलब्धि तो यही रही कि इन्होंने श्री कृष्ण के ज्ञान का प्रसार देश में ही नहीं बल्कि विदेश में भी किया। पाकिस्तान जैसे देश में कृष्ण मंदिरों की स्थापना करवाई गई और श्रीमद् भगवद गीता को घर घर पहुंचाने का कार्य भी इन्होंने किया। परंतु आलोचना इनकी भी हुई।
आज बहुत से लोग कहते हैं कि इनके द्वारा लिखी गीता में गलतियां हैं। कुछ लोगों का मानना है अपनी गीता जी में इन्होंने सारे का सारा जोर भक्ति योग पर दिया है, ज्ञान योग कर्म योग को अच्छे से नहीं बताया। लोग ये भी कहते हैं इन्होंने अपनी गीता में बुद्धि की जगह भक्ति लिखा है। इसके अलावा कुछ लोग इस्कॉन पर विदेशों में पैसे भेजने का आरोप भी लगाते हैं। इस्कॉन की गुरु परंपरा पे भी प्रश्न उठाए जाते हैं और श्री कृष्ण को परम भगवान बताना और बाकी के सभी भगवानों को देवी देवता कह देना, इसी के कारण इनकी आलोचना हुई। खास करके माँ दुर्गा और भगवान शिव के भक्त इस बात को पसंद नहीं करते। बहुत से लोग इस्कॉन को केवल एक बिजनेस मॉडल की तरह देखते हैं। चलिए तो अब बात करते हैं Swami Vivekananda जी की। Swami Vivekananda जी ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने हिंदू धर्म का डंका न केवल देश में बल्कि पूरे विश्व में बजाया, परंतु आलोचना तो इनकी भी हुई और आलोचना के कारण बने। पहला, इन्होंने भारत छोड़ दिया था तो कई लोग इनको अंग्रेजों का एजेंट तक कह देते हैं। दूसरा, स्वामी जी खुद मांस खाते थे और तो और the complete work of Swami Vivekananda volume five में स्वामी जी ने मांस खाने को सही भी बताया। और हाँ, अगर आप इस विषय पर एक अलग से वीडियो चाहते हो तो कमेंट करके बताओ, मैं इस पर एक अलग से वीडियो लाऊंगा। तीसरा, स्वामी जी की धूम्रपान यानी स्मोकिंग की आदत को भी लोगों ने गलत ठहराकर विरोध किया। हाँ, स्वामी जी ने खुद कहा था कि ये अच्छी आदत नहीं है और स्वामी जी खुद भी इसको छोड़ देंगे। चौथा, स्वामी जी ने भी पूरी तरह से अंधविश्वास का विरोध किया है। उस समय बहुत से लोग ऐसे कार्य करते थे जो वेद विरोधी थे और ये लोग ये कह देते थे कि ये वेद में बताया गया है। इन्होंने ज्योतिष विद्या का भी विरोध किया, इस कारण भी कुछ लोग इन्हें गलत मानते हैं। चलो अब आते हैं वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यानी निष्कर्ष पर। दोस्तों, आपने देखा एक ही धर्म को मानने वाले तीन धार्मिक गुरुओं की सोच में कितना अंतर है। जहां स्वामी दयानंद जी श्री कृष्ण को केवल एक महापुरुष के रूप में देखते हैं, वहीं Swami Prabhupada केवल श्री कृष्ण को ही भगवान मानते हैं। और अब सबसे हैरानी वाली बात, ये तीनों ही गीता जी को भी मानते हैं, तो इनकी सोच में इतना अंतर क्यों? सच तो ये है कि हिंदू धर्म किसी एक व्यक्ति की सोच का गुलाम नहीं है, सनातन धर्म स्वतंत्र है। अब जैसे स्वामी दयानंद जी ने मूर्ति पूजा का खुल के विरोध किया, पुराणों को भी गलत कहा और किसी और धर्म में ऐसा करने वाले को तो शायद सर से ही अलग कर दिया जाता, परंतु हिंदू धर्म की सबसे बड़ी विशेषता ही यही है कि हिंदू धर्म हमें अपना मार्ग चुनने की स्वतंत्रता देता है। और ये जानने से पहले कि कौन सही है, ये जानते हैं कि आखिर इनकी सोच में इतना अंतर क्यों है। स्वामी दयानंद जी ने सबसे ऊंचा स्थान दिया वेदों को और जो वेदों में नहीं हर उस चीज को नकार दिया। प्रभुपाद जी ने गीता जी और श्रीमद् भगवत गीता को सबसे अधिक महत्वपूर्ण बताया। Swami Vivekananda जी ने गीता और उपनिषद को। एक ये भी कारण है कि इन तीनों की सोच में इतना अंतर है। तो अब जानते हैं sahi kaun. इसका उत्तर जानेंगे Swami Vivekananda जी की बताई गई एक कहानी से। तो चलिए सीधा आते हैं कहानी पर। भारत के गांव में एक मेला लगा हुआ था। मेले में काफी लोग इकट्ठा हुए। इस मेले में एक हाथी भी था और सभी लोग हाथी को देखने के लिए एक ही जगह इकट्ठे हो गए। इस मेले में छह लोग ऐसे भी थे जो कुछ देख नहीं सकते थे क्योंकि वो अंधे थे।
ये अंधे लोग नहीं जानते थे कि हाथी कैसा होता है, तो इन्होंने इस हाथी को छूकर जानने की कोशिश की। छह के छह लोग हाथी को छूकर बेहद प्रसन्न हुए और जब मेला समाप्त हो गया ये लोग घर वापस जाने लगे और इनके साथ कुछ लोग और भी थे जो देख सकते थे कि तभी एक अंधा व्यक्ति बोला, कैसा लगता था हाथी, मानो एक दीवार हो। दूसरा अंधा व्यक्ति बोला, चल हट, हाथी तो एक रस्सी की तरह था। तीसरा बोला, क्या बक रहे हो, हाथी को मैंने खुद छूकर देखा था, हाथी तो एक सिरहाने की तरह दिखता था, कोमल सा। तो चौथा बोला, अरे नहीं, हाथी तो पेड़ की टहनी की तरह था। तो एक बोला, अरे हाथी तो खंबे की तरह था। और कुछ ही देर में इन छह के छह लोगों की आपस में ही इस बात पर बहस हो गई। तो इनके साथ चल रहे एक व्यक्ति ने कहा, ठीक तुम सभी हो, बस तुमने हाथी को अलग अलग जगह से छुआ है और इसी कारण तुम सभी का नजरिया भी अलग है। इस कहानी में हाथी प्रतीक है भगवान का और हर किसी ने भगवान को अलग अलग जगह से छुआ है, देखा है, महसूस किया है और भगवान तक केवल एक मार्ग नहीं जाता। मैं ही सही हूँ, ये घमंड के सिवा कुछ भी नहीं है, बल्कि हम लोगों को दूसरे व्यक्ति के नजरिए को समझने की कोशिश करनी चाहिए। Hare Krishna.